2023 South India International Movie Awards SIIMA Tamil, Telugu, Malayalam और कन्नड़ श्रेणियों में सर्वश्रेष्ठ दक्षिण भारतीय सिनेमा का जश्न मनाते हुए बादी धूमधाम से संपन्न हुआ। यह कार्यक्रम डूबी में दो रातों तक चला। पहली रात Telugu और कन्नड़ सिनेमा की प्रतिभाओं को सम्मानित कराने के लिए समर्पित थी और दूसरी रात Tamil और Malayalam पर केंद्रित थी। Telugu श्रेणी में स्पॉटलाइट दो blockbuster फिल्मों RRR और Sita Ramam पर थी। Sita Ramam ने प्रतिष्ठित सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता, जबकि RRR ने सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता। RRR ने प्रभावशाली 11 नामांकन के साथ Telugu खंड में अपना दबदबा बनाया, जबकि Sita Ramam ने 10 नामांकन के साथ मजबूत प्रतिस्पर्धा की। अन्य उल्लेखनीय दावेदारों में आठ नामांकन के साथ डीजे टिल्लू, छह नामांकन के साथ मेजर और पाँच पाँच नामांकन के साथ कार्तिकेय टू, भीमला नायक और धमाका शामिल हैं। सरकारू वारी पाता को चार नामांकन माइल, जबकि बिम्बिसार और अशोक वानामालो अर्जुन कल्याणम को तीन तीन नामांकन mile. Yashoda, hit, the second case, Virata Parvam और मसूदा जैसी फिल्मों को दो दो नामांकन माइल। कन्नड़ श्रेणी में केजीएफ चैप्टर टू और कांतारा ने 11 प्रभावशाली नामांकन के साथ केंद्र स्थान हासिल किया। अनेक बाद विक्रांत रोना को सात नामांकन, 777 चार्ली को छह नामांकन और लव मोकाटल टू को पाँच नामांकन माइल। SIIMA का मिशन न केवल उत्कृष्ट प्रतिभाओं को पहचानना है बल्कि अंतर्राष्ट्रीय मंच पर दक्षिण भारतीय सिनेमा को बढ़ावा देना भी है। पिछले कुछ वर्षों में रजनीकांत जैसे प्रतिष्ठित सितारों और हाल ही में बाहुबली और RRR जैसी महाकाव्य फ्रेंचाइजी की बदौलत दक्षिण भारतीय सिनेमा ने जापान, दक्षिण कोरिया, चीन, रूस, इंडोनेशिया और तुर्की जैसे देशों में लोकप्रियता हासिल की है। ये पुरस्कार दक्षिण भारतीय सिनेमा की समृद्ध और विविध दुनिया पर प्रकाश डालते रहते हैं।